Hello Guys, Welcome to Stay Smart To Guys आप यहाँ पर देख सकते हो मेरा जो post है वो Google के third number पर rank कर रहा है जी यहाँ आप यहाँ आप यहाँ पर देख सकते हो Google के तीसरे number पर मेरा यह जो post है वो rank कर रहा है और वो भी बिना किसी backlink है मेरी website बिल्कुल new है और मेरा website पर मैंने एक भी बैक लिंक नहीं बनाई मैं आपको लाइफ प्रूफ के साथ बैक लिंक्स चेकर के भी दिखाऊंगा और आपको कैसे विदॉट बैक लिंक्स अपने वेबसाइट को राइंक कराना है वो भी मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वारा हूँ गाइज तो गाइज अगर आप एक बिगिनर हो अगर आप अपने पोस्ट को विदॉट बैक लिंक्स राइंक कराना चाते हो गूगल के फर्स पेज में तो गाइज ये वीडियो आप लोगों ने बिल्कुल सही प्लेगी है इस वीडियो को आप बिना स्किप कर ये पूरी एंड तक देखिए वीडियो जैसा ही एंड होती है आप सीख जाओगे कि विताट बैक लिंक्स आप कैसे अपने पोस्ट को गूगल के फर्स पेज में राइंक करा सकते हो इस मेधड को फालो करके आप अपने वेबसाइट को जो है वो अच्छे से ग्रोग कर सकते हो तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल पर अगर आप नहीं आ गए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए यहाँ पर इसी तरह के इंटरस्टिंग वीडियो मिलते रहते हैं So yeah guys, without wasting any more time, let's get started Okay guys, तो सबसे पहले अगर आप यह जानना चाहते हो कि without backlinks हम किस तरह से अपने post को Google के first number पर rank करा सकते हैं किस तरह से हम अपने website को without backlinks Google के first page पर किस तरह से हम rank करा सकते हैं अगर आप यह जानना चाहते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको अपने एक new website के demo के साथ आपको बताऊंगा कि किस तरह से मैंने एक new website के post को new website को google के first page पर rank किया है वो भी मैं आपको उस website के backlinks भी check कराऊंगा ताकि आपको यखिन हो सके कि वो website new है या नहीं और मैंने उस website के backlinks बनाए है या नहीं तो guys चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले मैं आपको अपने website पर लेके चलता हूँ पहले मैं अपना website आपको दिखाता हूँ तो guys आप यहाँ पर देख सकते हो URL bestlines.in ये मेरा website है guys चलिए अब हम इसे यहाँ पर search कर लेते हैं और search करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो bestlines.in चलिए एक बार हम इसे open कर लेते हैं तो guys आप यहाँ पर देख सकते हो यह मेरा website है guys bestlines.in तो आप यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस तरह का मेरा website है guys तो इस website पर मैंने सिर्फ 7 post दाले हैं guys अब तक और यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर AdSense के लिए मैंने apply भी नहीं किया है अभी तो यह एक new website है जस्ट दो महिने शायद ही हुआ होगा इस website को और मैंने इस website पर बिल्कुल भी काम नहीं किया सिर्फ और सिर्फ इस website पर साथ post है तो अब मैं आपको proof के साथ इस website को Ubersuggest पर backlinks टेगर में लिख जाके आपको दिखाऊंगा कि इस website के कितने backlinks बने हैं तो अब हम चलते हैं Ubersuggest पर तो guys आप यहाँ पर देख सकते हो हम आगे हैं Ubersuggest पर तो अब मैं यहाँ पर से अपने domain को जो है वो search करता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हो bestlines.in यहाँ पर मैंने अपना URL जो है वो enter कर दिया है अब मैं यहाँ पर से search कर लेता हूँ तो guys आप यहाँ पर देख सकते हो जैसे ही मैंने search किया है result आपके साम में आएगा तो guys आप यहाँ पर देख सकते हो result आपके सामें है guys आप यहाँ पर देख सकते हो back links जो की है zero और यहाँ पर आप देख सकते है no follow भी zero है मैंने एक भी back link नहीं बनाई आप यहाँ पर देख सकते हो मेरा जो url है bestlands.in तो guys यह एक new website है और यहाँ पर आप देख सकते हो इसके जो back link से वो zero है तो अब हम चलते हैं google पर और मैं आपको इसी website के post जो rank कर रहे हैं वो आपको दिखाता हूँ तो guys हम आ गया है google पर तो अब मैं यहाँ पर से कुछ keyword search करता हूँ और आपको बताता हूँ कि मेरा post उस keyword पर किस position पर rank कर रहा है तो guys यहाँ पर मैंने keyword को type कर लिया है तो चलिए search यहाँ पर से हम कर देते हैं तो जैसे ही मैंने search किया तो guys आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर कुछ imageis IV है उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो first position पर जो post है वो कुछ shairibazaar.com वो rank कर रहा है और यहाँ पर आप देख सकते हो second position है guys वो मेरे website की है मेरे post की position है second आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने search किया keyword first number पर shairibazaar.com rank कर रहा है जो की एक बहुती famous website है shairibazaar पुराना website है और यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा website rank कर रहा है bestlines.in आप यहाँ पर URL देख सकते हो guys second number पर मेरा new website rank कर रहा है जिसके backlink 0 है guys आपको मैंने backlinks बताए है तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस तरह से without backlinks second number पर मेरा post rank कर रहा है तो यह एक ही keyword नहीं बहुत सारे और भी keywords है और आप यहाँ पर देख सकते हो यह वाली जो image है guys यह मेरे website की image है अब इस पर मैं अगर click करूँ तो यह सीधा मेरे website पर आएगा guys यहाँ पर आप देख सकते हो website image और guys wait just a minute हाँ guys आप यहाँ पर देख सकते हो image के ओपर लिखा है bestlines.in यह मेरी image है guys जो की google में rank कर रही है और यह image भी मेरी है guys आप यहाँ पर देख सकते हो यह वाली image जो है bestlines.in यह image भी मेरी है जो की rank कर रही है google के first page पर तो guys अब हम आ गया है अपने laptop की screen पर तो guys यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने अपना search console जो है जो आप यहाँ पर देख सकते हो guys यहाँ पर कुछ keywords है मैं one by one google पर search करा हूँ तो video लंबी हो जाएगी इसलिए मैंने यहाँ पर keywords आप देख सकते हो इन keywords पर मेरा post rank कर रहा है यहाँ पर google की जो है वो position है guys यहाँ पर आप देख सकते हो 3.1 यानि कि कभी 3 कभी उससे थोड़ा नीचे इस position पर मेरा इस keyword पर rank कर रहा है और इस keyword पर आप यहाँ पर देख सकते हो fourth position पर इस keyword पर मेरा post rank कर रहा है और इस keyword पर आप यहाँ पर देख सकते हो 1.9 position और इस keyword पर 5.2 और यहाँ पर आप देख सकते हो 7.1, 2.5, 1.1, 2, 3.5 इस तरह से फर्स्ट गूगल के फर्स्ट पेज पर मेरे पोस्ट जो है वो राइंक कर रहे हैं यह तो रही वेब, I mean, आर्टिकल्स की बात, अब मैं यहाँ पर से एक बार इमेजस पर आजाता हूँ और मेरे इमेजस किस तरह से राइंक कर रहे हैं वो आएं मैं आपको अब दिखाता हूँ तो guys, आप यहाँ पर देख सकते हो 1400 क्लिक्स मिले हैं guys मुझे मेरे इमेजस पर और यहाँ पर देख सकते हो total impressions तो इस तरह से guys आपको यहाँ पर work करना है guys और गाइस यहां पर आप देख सकते हो इंप्रेशन्स आप देख सकते हो यहां पर इस कीवर्ड पर कितने इंप्रेशन्स मुझे मिले हैं और इस कीवर्ड पर यहां पर आप इंप्रेशन्स देख सकते हो इंप्रेशन्स मतलब आपकी इमेज उतनी बार search result में appear हुई है guys, तो यहाँ पर आप देख सकते हो इतनी बार मेरी search result मेरी images आई है अभी बहुत सारे keywords पर है यहाँ पर आप देख सकते हो 1 to 10 of thousand, यानि कि thousand keywords पर शायद मेरी images, images, image rank कर रही है guys, तो guys अब आपको अंदाजा हो गया होगा मैंने आपको search console open करके ही दिखा दिया है किस position पर किस keyword पर मेरी image किस position पर rank कर रही है, आप यहाँ पर से सारे positions आप देख सकते हो तो guys, मैंने आपको live demo के साथ दिखा है, आपने website के backlinks checker के दिखा है और मेरे post किस तरह से Google के first position पर, I mean first page पर rank कर रहे है, वो मैंने आपको दिखाया है, तो guys, यह सब मैंने कैसे किया, कैसे without backlinks post कैसे rank करती है Google के first page में, तो guys, यहाँ पर मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, आपका अगर new website है ना guys, तो जितने भी मेरे post अब Google के first page पर rank कर रहे है guys, वो सारे post में जो keywords है, मैंने long tail वाली keywords को target किया है guys, जी हाँ guys, अगर आप एक new website बनाते हो, तो आपको long tail keywords पर काम करना है guys short tail keywords पर rank बिल्कुल भी नहीं करवा पाऊगे जी हाँ guys, मैंने आपको जो जो भी keywords बताए हैं, वो आप check कर सकते हो वो long tail keywords है guys minimum 3 words वाला एक keyword है वो long tail keywords पर ही आप without backlinks rank करा सकते हो guys short tail keywords यानि के जैसे shyry या फिर कुछ भी love messages इस तरह के short tail keywords पर guys आप rank नहीं करवा सकते हो जी हाँ guys, यह एक search है guys तो जब भी आप एक new website बनाओ तो आप long tail keyword पर focus करिए guys, long tail keyword पर आप easily अपने post को जो हो गूगल के first page पर rank करा सकते हो, even अपने website को भी आप Google के first page पर आप rank करा सकते हो और long tail keyword का use करके अपने post में आप अपने website को जो है वो grow करा सकते हो जैसे जैसे आपका website धेरा पुराना होता जाएगा, जैसे जैसे traffic आपके website पर बढ़ता जाएगा तब आप जाके आप short tail keywords पर भी आप काम कर सकते हो guys, तो guys, यही वो एक तरीखा है guys, जिसका use करके आप without backlinks जो है वो अपने post को rank करवा सकते हो Google के first page पर so guys, अगर आपका एक new website है तो आप इस method को आप try कीजिए बहुत अच्छा traffic आपको मिलता है long tail keywords को, अच्छे value value long tail keywords को आप target कीजिए आप अपने new website पर जितना ज्यादा long tail keyword को इस्तेमाल करोगे, अपने post में उतना ज्यादा आपके post जो है वो Google पर rank करेंगे, उतना ज्यादा traffic आपको मिलेगा, आपका website Google के नज़र में अच्छा बनेगा, जैसे जैसा website पुराना होगा, तब जा कि आप किसी भी keyword को target कर सकते हो क्यूंकि शुरू में हमें back links बनाना, ये करना, वो करना बहुत difficult होता है, तो हम इस तरह से easily long tail keyword को target करते होए अपने post को जो है वो हम Google के first page में rank करवा सकते हैं तो यही एक method है guys, जिसको use करके आप ये सब कर सकते हो, तो guys अगर आपको ये video अच्छी लगे तो इस video को like कर दीजे तो guys इस video में बस इतना ही था, guys, अगर आपको ये video अच्छी लगे तो इस vidéo को आप like कर दीजे, आप हमारे channel पर नहीं आ गए हो, तो guys इस channel को subscribe कर लीजे यहाँ पर इसी तरह के interesting information वाले वीडियोस आपको मिलते रहते हैं सो या गाइस मिलते हैं एक और अगले इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तिल दन थांक्स अलोट पो वाचिंग बबाई